शिरी तिरलोक चन्ठाबडा यह मेरे भारत की छोटी सी एक जाकी है अभी तो जमी में नीव भरी है शीश महल तो बाकी है मिशन आर्तिक आजादी के जनक शिरी तिरलोक चन्ठाबडा जी का जन सन 1957 में राजस्थान के अजमीर जिले के एक चोटे से गाउं नानसी में हुआ पिता मोहल लाल जी गाउं में एक चोटा सा जनरल स्टोर चलाते थे माता धापु देवी ग्रहनी थी चै भाई भेनों में से शिरी तीसी चाबडा जी तीसरे नंबर के पुत्र है अपनी प्रारंबिक शिक्षा इन्होंने अपने गाउं में और उच्च शिक्षा जैपुर में पूरी की विलक्षन प्रतिबा के दनी शिरी त्रिलोक चन छाबडा जी सफल व्यवसाई के साथ साथ एक संगीतकार, गीतकार, लेखत और एक अच्छे वक्ता भी है और फिर दो जार में ये जो सिस्टर में रस्यम चालू किया I was 18 जब रस्यम की शुरुवात हुई और हमारे सामने ये सब चीज़े हो रही थी जब हम एजुकेशन में थे और हमारे पापा ने बिजने स्टार्ट किया था और वो शुरू से बहुत ही सिंपल परसन रहे हैं तो उनका जो स्टाइल अव बिजनेस था वो भी बहुत सिंपल था बट अट अड़ सेम ताइम वो ये जो उनका एक प्रिंसिपल है कि तिंग शुड बी और वेरी और उर्गिनाइज मानर तिलोक चैन चाबराजी को मैं लगबख पिछले सत्ता ही सालों से जानता हूं और उनके सानिद्य में मैंने काम भी किया है जाबडाजी की जो सबसे पहली क्वालिटी है कि या तो जिन लोगों पर भी जो इस्वास करते हैं उन लोगों पर पूरा बिलीव करते हैं और दूसरे उनकी जो क्वालिटी है कि वो किसी काम को करने की जब ठान लेते हैं तो उस काम को किसी भी हालात में उसको पूरा करते है जब यह चलू किया था हर्षिम, उससे कुछ समय पहले कुछ सिस्टम यहां हिंदुस्तान में चलते ते जो जानकरीम है, तो एक दिमाग में पता नहीं एकदम विचार से आया, कि यह तो बड़ा सुंदर सिस्टम है, अगर हम इसमें नॉर्मल प्रोड़क्ट जो हमारे रोज उप्योग होते हैं, वैसे प्रोड़क्ट लाकर अगर करें तो यह तो देश के लिए बहुत अच्छा सिस्टम है, बहुत सारे लोगों को इसका लाब मिल सकता है, और उसके बाद एक ऐसा विचार जो अंदर पैदा हुआ तो उस विचार ने मुझे कभी रुकनी नहीं दि वो हर काम को उतनी सीडियस ने से करते हैं, चाहे वो काम छोटा हो, चाहे बड़ा हो. कि हाँ यह जिन्दगी में सही है यह काम सही है, तो मैं फिर किसी के रोके रुकता नहीं हो, तो आर्शेम के भी कान ही है, सुरो सुरो में सबने मना किया, करिवार ओलों ने भी मना किया, दोस्तों ने भी मना किया, बहुत सारी चीजे भी हुई लेकिन मैं का मुझे समझ में पूरी दुन्या विए अगर वो गलत है तो उसका साथ नहीं देना चीए हमको हमेशा सही चीज ही करने चीए जो उन्होंने अपने जबान से का उसको उन्होंने पूरा किया जबान के सच्चे यह उनमें मानता है MLM के नाम अब जादा तर नौ कुछ मेंगे प्रोड़क् लाथी है उसमें और जादा कुछ उसमें से बाठने की कोशिस करती है और हम आर्ष्यम में से क्यों प्रोड़क लाते हैं जो बहुत कम रेट में होते हैं बहुत ज़्यादा इदर कुछ चीजों को हाइफ फाइ करना या निया कुछ ज़्यादा अरकाई खर्च कर देना तो मेरे को कुछ महेंगी चीज खरीदना पसंद निया लाइप मेरे को जो वे बेच के सकते हुए हमारे इंदुस्तान का मिशन मंगल इसका बहुत बढ़िया उदारन है कि उन्हों उस पर्टिकुलर बजट में उनको बनाने की सोचा तो उन्हों ने उस चीज बना कर दी यह कोई भी वादा करते हैं वो पूरा करते हैं और इनों ने जो सोच लिया कि म चले काम को आगे बढ़ाया फिर उनके मन में पता नहीं क्या लाला चाया तो उन्हों ने पूरा बाहर जाकर एक नहीं कंपनी सुरवात की और पूरा आर्शियम पर अटेक करना चाहिए और आर्शियम के सारे लोगों को सारे सिस्टम को तोड़ने की एक बार नी कई बार ब बोलते हैं और बोलते हैं वो एकदम शत्य और शीमित मात्रम है तारेट सेलिंग सिस्टम एक बहुत बड़ी बात सीखने को मिली कि लोगों को कभी भी आप ओर कमिट्मेंट मत करो दो जार ग्यारा में जो हमारे साथ में गवार्मेंट का उसमें बोट अलग हमारे पर एफे लेना पड़ा मेरे परिवार पर संकट आए और परिवार से ज़्यादा जो हमारे जो टीम है हमारे इतना बड़ा हिंदुस्तान में परिवार बन चुका था उसको सबको दिक्कत आई लेकिन मन में विश्वास था कि आखिर जो सत्ते होता सामने आएगा ऐसा ट्राजिक पी जब जब भी हमने उसके बाद या उस दोरान जब भी हमको मौका मिला उनसे बात करनेगा उन्होंने एक ही चीज बस हमको बोली थी कि सब कुछ ठीक होगा क्या हमने कुछ गलत नी किसी के साथ है और जो आर्शियम परिवार है उनका इतना विस्वास था उन्होंने एक साल और पूरा डटे रहे और जब उनका इतना विस्वास था तो उस विस्वास में इतनी ताकत आ गई और यह सब चीजे जो भी संकट का समय था वो निकला और अब सब चीजे दिरदे अच्छी हो रही है ऐसे साथी मुझे इस सिस्टम की उज़े से मिले आज इतनी बड़ी से ना कह सकते हैं इतना बड़ा परिवार कह सकते हैं देश के कोने कोने में और उसमें इतने जो संसकार बने हैं यह हमारे लिए एक बहुत खुसी की बात है इतना बड़ा व्यापार उद्योग दंदा होने के बावजूद इतनी बड़ा सामराज्य होने के बाद भी उनमें त जादर निलोगी एक क्वालिटी सबसे अच्छी लगती है कि वो आज इतना बड़ा बिजनस करने के पाउजूद भी वो इतने डाउन टू अर्थ है कि किसी को भी विश्वास नहीं होता जब मैं उन्हें उनकी बाते उनके किस से सुनाती हूं एक छोटी सी बात ले लिजे अ अग हम जब भी खाना काते हैं हम डाइनिंग टेवल में बैटके खाते हैं पर आज भी प्रिफर करते हैं कि हम जबीन पे उनके साहद बैठके उनके साहद ज़गे driving Catra टलोक तुन्झी चावडा इक वकतीने अढ़ोलन है उनके जीवन में उनोंने बहुत संगर्स तो किया ह है लेकिन सबसे बड़ी बात उनमें है सादगी और सच्चाई आर्सियम की सुरुवाद से ही में काम कर रहा हूं और जब आर्सियम इनिस की सुरुवाद हुई थी तो टीसी सावड़ा जी की एक सोच थी कि दुनिया में जो कंपनिया आती है में मेल्टिलोल मार्केटिंग में वो बड़ी बड़ी और महंगे महंगे पड़क लेकर आती है और तीसी सावड़ा जी की सोच थी कि मैं एक ऐसी कंपनी की स्ताफ ना करूं जो इस तरह के पड़क बनाए जो इंडियन रेट में हो इंडियन कल्चर में हो इंडियन मेंटलिटी को सूट करते हो और आम आदमी उस बिजनस को कर सके, आम आदमी अपने जीवन को बदल सके. या अपना सेटप क्यों लगाता है, इसके पीछे मुख्य कारण है कि आर्चेम ने अपने प्रोड़क्ट डवलप्मेंट में चार कमिटमेंट कर रखे हैं कि ये चारों चीजें हमेशा रहेगी, पहली चीजे प्रोड़क्ट उप्योगी होंगे, दूसरा स्वास्ती के लिए अच्छे होंगे, क्वालिटी नंबर वन होगी और रेट बहुत रीजनेबल होगी, आर्चेम हमेशा उसके लिए कमिटेड है और इसलिए इतनी सारी कहिं अस्तापित की गई है, और नए प्रोजेक्ट प्लानिंग में है, फर्स्ट येर था उसमें 21 करोड का टोटल टॉट अच्छी बात ये कि हर साल 30% ग्रोथ हो रही है, इसले 5-6 सालों से मेंटेन ग्रोथ है, पूरी कोशिश रहीगी, कि कोई भी कमी किसी भी तरह की हमारी तरफ से नहीं रहीगी, कि इस काम को एक बहुत उंचे मुकाम पर पहुचाना है, और जब लाखों लोगों के जीवन मे अगर हमारे इस छोटे से प्रयास की वज़े से अगर थोड़ा भी हम कुछ योगदान कर सकते हैं, यह हमारे बहुत गर्व की बात है, मेरा गोल जो है वो यह है कि आज अपन इस RCM को हिंदुस्तान में नहीं बलकि कुछ ऐसा करेंगी कि पूरे विश्व में इसका बहुत तो आईए, सदी के इस महापुरुष, आर्थिक आजादी के जनक, लाखो लोगों के प्रेड़ना इस्त्रोथ, शृत्ति लोग चंजी छाबडा को हम सब खड़े होकर जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट के साथ ओजस्वी उद्भोधन के लिए आमंत्रित करते हैं झाल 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 झाल